Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे यूपी में नई TGT PGT भर्ती के संबंध में कुछ नई अपडेट की। जानकारी निकल कर आ रही है कि यूपी में एक नई TGT PGT की भर्ती होनी है। इसको लेकर कुछ तैयारियां भी हो रही हैं। आपको पता है कि यूपी में अब जो भी परीक्षाएं हैं वो सभी नए आयोग से होना है। यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग जो अभी तक सक्रिय नहीं हो पाया है। सरकार ने काफ़ी डिले कर दिया नए आयोग को सक्रिय करने में, लेकिन धीरे धीरे कुछ न कुछ कार्रवाई नए आयोग पर हो रही है। अपडेट है कि अगले माह तक यानी अगस्त तक नए आयोग में अध्यक्ष, उप सचिव और जो तमाम महत्वपूर्ण अन्य पद खाली हैं एग्जाम कंट्रोलर वगैरह की, इनकी नियुक्तियां हो जाएंगी। सचिव की नियुक्ति अभी हाल ही में हुई है, आपने देखा होगा। बारह सदस्यों की नियुक्ति ऑलरेडी हो चुका है। तो ऐसे में डिले तो हुआ ही, लेकिन यदि सारी चीज़ें अगस्त तक हो जाती हैं तो सरकार का क्लियर निर्देश है कि पहले लंबित परीक्षाओं को कराना है। 2022 की असिस्टेंट प्रोफेसर, 2022 की TGT PGT, ये दोनों परीक्षाएं पहले होंगी। उसके बाद नए आयोग से कुछ विज्ञापन देखने को मिलेगा। वैसे तो मुझे लग रहा था कि कोई नया विज्ञापन अगले साल ही आएगा, लेकिन जानकारी ये प्राप्त हो रही है नए आयोग में माध्यमिक के अधिकारियों से ये सूचना ली गई तो ये बताया जा रहा है कि एक नई TGT PGT पर भर्ती चल रही है और इसी साल भर्ती को निकालने की तैयारी है। आपने देखा होगा कि सीएम की तरफ से भी कुछ समय पहले निर्देश आया था कि सभी आयोगों को अधियाचन भेजे जाएं। अधियाचन बहुत सारे आयोगों को मिला, फिर वो अधियाचन उन्होंने शासन के पास भेजा वेरिफिकेशन के लिए, और ये कहा गया सरकार की तरफ से जो भी आपको अधियाचन मिले हैं एक जनवरी से तीस जून 2024 के बीच में इस पर विज्ञापन आपको 31 दिसंबर यानी इसी साल तक निकालने होंगे। मुझे लग रहा है कि इसी खबर के आधार पर माध्यमिक विभाग द्वारा जानकारी दी जा रही है कि इसी साल वो एक विज्ञापन निकालेंगे। हालांकि बहुत ही मुश्किल है इस साल नया विज्ञापन निकालना, अगले साल ही वो निकल सकता है। लेकिन दोस्तों आपको तैयार रहना होगा पहले से। जो दो हज़ार बाईस वाले TGT PGT वाले छात्र हैं वो तो अपने एग्जाम की तैयारी करते रहें। इस साल आपके एग्जाम होने के चांसेस पूरे हैं नवंबर दिसंबर तक, और इसी साल एक नया विज्ञापन आ गया तो फिर इससे अच्छा तो कुछ हो नहीं सकता, लेकिन अगले साल तो जरूर आएगा यदि इस साल नहीं आया। ठीक है, तो नई भर्ती में कुछ अहम बदलाव भी प्रस्तावित किए गए हैं। तो नई विज्ञापन में खबर है आठ से दस हज़ार पदों पर भर्ती होगी, और क्या अहम बदलाव का प्रस्ताव है वो भी आप समझ लीजिएगा। तो सबसे पहले ये खबर निकल कर आई है कि अब आपके परीक्षा में सिर्फ और सिर्फ आपका विषय नहीं पूछा जाएगा, जीएस भी इसमें आएगा, तो आपको अब जीएस भी पढ़ना होगा। ठीक है, दूसरी एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आई है कि पीजीटी में अब बीएड मांगा जाएगा। अभी तक उत्तर प्रदेश में ये अनिवार्यता नहीं थी कि पीजीटी के लिए आपके पास बीएड होना ही चाहिए। टीजीटी में तो ग्रेजुएशन प्लस बीएड मांगता था, लेकिन पीजीटी में सिर्फ मास्टर्स के आधार पर आप आवेदन कर पाते थे। लेकिन अगली भर्ती में खबर निकल कर आ रही है कि पीजीटी में भी बीएड मांगा जाएगा। सेंट्रल लेवल पर तो केवीएस एनवीएस वगैरह में पहले से ही पीजीटी में बीएड वो मांगते हैं, बिहार में भी पीजीटी में वो बीएड मांगते हैं, लेकिन यूपी में अभी तक ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी जो अब लागू होने जा रही है।
इंटरव्यू को लेकर खबर मिली है कि इसमें कोई बदलाव नहीं है। टीजीटी में पहले भी इंटरव्यू नहीं था, अभी भी नहीं है। पीजीटी में एज it is interview continue रहेगा। छियालीस सौ पे ग्रेड टीजीटी का वेतनमान है और अड़तालीस सौ पे ग्रेड है पीजीटी का। टेट को लेकर भी बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि क्या नई भर्ती में टेट लागू हो जाएगा। बहुत सारी खबरें ऐसी आई थी, तो कोई भी टेट नहीं लागू हो रहा है, परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। ठीक है, आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनना चाहिए। टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन का, पीजीटी के लिए मास्टर्स का, बीएड दोनों में लगेगा। कोई भी टेट, सीटेट, यूपी टेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सीधे सीधा आवेदन होगा और आप परीक्षा में शामिल होंगे। पदों की संख्या अभी फिक्स नहीं है, कुछ घट बढ़ सकती है। तदर्थ का एक जो मामला था कि उनकी सीटें नए विज्ञापन में जोड़ी जाएंगी या नहीं, तो तदर्थ को अब परमानेंट नहीं किया जाएगा, बिल्कुल ये सरकार ने क्लियर कर दिया है और उनको वेतन मान पर रखा जा रहा है। टीजीटी वाले तदर्थ शिक्षकों को पच्चीस हज़ार वेतन और पीजीटी वाले तदर्थ शिक्षकों को तीस हज़ार वेतन। ठीक है, तो जब उनको रखा ही जा रहा है तो वो सीटें नए विज्ञापन में जुड़ ही नहीं सकती। तदर्थ यानी आप इन्हें संविदा का ही शिक्षक समझिएगा, जिसे मैनेजमेंट अपने स्तर पर पहले नियुक्त करती थी। ठीक है, तो यही कुछ जानकारी है। आप लोग पॉजिटिव रहिए, पढ़ाई लिखाई करते रहिए। बिल्कुल पढ़ाई को छोड़ देंगे तो मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि 2022 वाले में भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो फॉर्म भरे हुए हैं, एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और परीक्षा तिथियों का इंतज़ार है। बिहार में लगातार भर्तियां आ रही हैं, तो आप इसमें भी ज़रूर शामिल होइए। इस समय टी आर ई थ्री की परीक्षाएं चल रही हैं। खबर है कि टी आर ई फोर का भी विज्ञापन अक्टूबर में आ जाएगा, जिसकी परीक्षा दिसंबर तक करा ली जाएगी। तो बिहार पर आपका फोकस ज़रूर होना चाहिए और उत्तर प्रदेश से संबंधित जो भी खबर आगे आएगी मैं आपको जानकारी देता रहूँगा। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.